हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel GS SAAR Study में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि भारतीय राजव्यवस्था की सीरीज चल रही है हमारे चैनल पर, तो उसी क्रम में उसका नया पार्ट पार्ट सेवन लेकर हम लोग आए हैं, जिसमें संविधान और उसके जो अंग हैं उससे संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर चर्चा की जा रही है। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ, समय ना खराब नहीं करते हैं। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है, भारतीय संसद के अंग कौन कौन है, यानी जो भारतीय संसद है वो किस किस चीज़ से मिलकर कंप्लीट बनती है। ठीक है, तो इसका सही आंसर है जो राष्ट्रपति हैं, राज्यसभा और लोकसभा, इन तीनों का जो सामूहिक रूप है वही भारतीय संसद जो है वो कहलाती है पूर्ण रूप से। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा सदन कभी भी भंग नहीं होता है? तो दोस्तों जो राज्यसभा है वो कभी भी भंग नहीं होती है, इसको स्थायी सदन भी कहा जाता है और राज्यसभा को ही उच्च सदन की संज्ञा भी दी गई है दोस्तों। ठीक है, राज्यसभा इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, राज्यसभा। इसको स्थायी सदन भी कहते हैं और उच्च सदन भी कहा जाता है दोस्तों। लोकसभा जो है उसको निम्न सदन कहा जाता है, जो ये स्थायी नहीं होता है, ये अस्थायी होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संसद भवन की डिजाइन किसने बनाई थी? तो दोस्तों भारत का जो संसद भवन है, जो गोलाकार बिल्डिंग है, इसकी इसकी डिजाइन बनाई थी सर एडविन लुटियंस और सर हेबर्ट ब्रेकर ने। इन दोनों ने मिलकर इसकी डिजाइन को तैयार किया था दोस्तों। तो इसका राइट आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर तीन, उपरोक्त दोनों। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को अंत तक देखिएगा फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या जो निर्धारित की गई है वो है ढाई सौ, यानी जो ढाई सौ लोग जो हैं वो राज्यसभा में सदस्य जो है हो सकते हैं। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू। वर्तमान में जो राज्यसभा में सदस्यों की संख्या है वो है दो सौ पैंतालीस दोस्तों, यानी अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है दो सौ पचास। ठीक है, लेकिन प्रेजेंट टाइम पर राज्यसभा में जो सदस्यों की संख्या है वो है 245 यानी 245। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु कितनी निर्धारित है? तो राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु कितनी निर्धारित है दोस्तों? 30 वर्ष। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर है, 30 ईयर्स। 30 वर्ष का व्यक्ति राज्यसभा की सदस्यता धारण करने के लिए पात्र होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो इसका सही आंसर है छः वर्ष। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है, छः वर्ष। दोस्तों प्रत्येक दो वर्ष में इसके एक तिहाई सदस्य, यानी हर दो वर्ष में इसके एक तिहाई सदस्य जो हैं वो सेवा निवृत्त हो जाते हैं, यानी उनका पद का उनका कार्यकाल समाप्त हो जाता है और उनकी जगह अन्य सदस्य आ जाते हैं। इसीलिए ये जो राज्यसभा है ये कभी भंग नहीं होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्य सूची के किसी विषय को राष्ट्रीय महत्व का घोषित करने का अधिकार किसके पास होता है? तो दोस्तों राष्ट्र राज्य सूची के किसी भी विषय को जो राज्य सूची में आ, उसका वर्णन किया गया है उसको राष्ट्रीय महत्व का घोषित करने का अधिकार किसके पास होता है? राज्यसभा के पास। ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार राज्यसभा। दोस्तों इस जो जो अधिकार है ये अनुच्छेद दो सौ उनचास के द्वारा इसको प्राप्त है दोस्तों। ठीक है, आर्टिकल 249 के अंतर्गत इसको ये अधिकार प्राप्त है और इसको यानी राज्यसभा राज्य सूची के किसी विषय को राष्ट्रीय महत्व का घोषित करने का जो अधिकार है इसके पास, इसके लिए कम से कम दो तिहाई सदस्यों को मतदान के द्वारा इसके पक्ष में होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन का अधिकार किसके पास है? दोस्तों अखिल भारतीय सेवाएं जो हैं उनके सृजन का अधिकार जो है वो राज्यसभा के पास है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू राज्यसभा। ऐसा इसके पास जो है इसके लिए भी कम से कम दो तिहाई सदस्यों को के बहुमत के साथ इसको जो है इसका सृजन किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी धन विधेयक को राज्यसभा अपने पास कितने दिन रख सकती है? तो दोस्तों जो धन विधेयक होता है उसको राज्यसभा अपने पास जो है मैक्सिमम चौदह दिन के लिए रख सकती है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार। राज्यसभा किसी धन विधेयक के संबंध में केवल सिफारिशें कर सकती है जिसे मानने के लिए लोकसभा बाध्य नहीं है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है इसका फैसला लोकसभा के सदस्य करते हैं। ठीक है, और कोई भी धन विधेयक मैक्सिमम चौदह दिन तक राज्यसभा में रखा जा सकता है, रह सकता है। अगर चौदह दिन के अंदर वो इसको पारित नहीं करते हैं तो उसको अपने आप स्वतः पारित मान लिया जाता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रपति एक वर्ष में कम से कम कितनी बार राज्यसभा का अधिवेशन आहूत करता है? तो दोस्तों राष्ट्रपति जो है वो एक साल के अंदर कम से कम दो बार राज्यसभा का अधिवेशन आहूत करता है। ठीक है, यानी आहूत करने मतलब बुला, बुलाता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्यसभा के दो सत्रों के मध्य कितना अंतर हो सकता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, छह माह। राज्यसभा के दो सत्रों के बीच कम से कम छः महीने का, मैक्सिमम छः महीने का अंतर हो सकता है, इससे अधिक नहीं हो सकता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्यसभा का पहली बार गठन कब किया गया था? तो राज्यसभा का पहली बार गठन किया गया था तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर है। इसकी पहली बैठक जो हुई थी, राज्यसभा का गठन तो कर दिया गया तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को दोस्तों, ठीक है, लेकिन इसकी पहली बैठक जो हुई थी वो तेरह मई उन्नीस सौ बावन को हुई थी दोस्तों। ये भी आपको पता होना चाहिए कब हुई थी पहली बैठक, तेरह मई उन्नीस सौ बावन को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्यसभा में किस राज्य का प्रतिनिधित्व सर्वाधिक है? इसका मतलब है कि जितने भी राज्य हैं, ठीक है, उनमें से किस राज्य की जो राज्यसभा में सदस्य संख्या है वो सर्वाधिक है, ठीक है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू, उत्तर प्रदेश। दोस्तों, उत्तर प्रदेश की इकतीस सीटें हैं जो कि सर्वाधिक हैं किसी भी राज्य की सीट के प्रतिनिधित्व के लिए, ठीक है। उत्तर प्रदेश के इकतीस सीटें जो हैं वो वहाँ राज्यसभा में रिजर्व हैं, ठीक है, कि इकतीस सदस्य जो हैं वो उत्तर प्रदेश क्षेत्र से होंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्यसभा में किस संघीय क्षेत्र को प्रतिनिधित्व दिया गया है? दोस्तों, दिल्ली और पुदुचेरी ये दोनों ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं या संघीय क्षेत्र हैं जिनको राज्यसभा में प्रतिनिधित्व दिया गया है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, उपरोक्त दोनों। इसके अलावा जितने भी संघीय क्षेत्र हैं उनको राज्यसभा में कोई प्रतिनिधित्व नहीं प्रदान किया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मूल संविधान में लोकसभा की सदस्य संख्या कितनी निश्चित की गई थी? तो मूल संविधान में लोकसभा की सदस्य संख्या निश्चित की गई थी 500। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू। जब संविधान बना था हमारा दोस्तों, उसके उस समय जो लोकसभा की सदस्य संख्या निर्धारित की गई थी वो की गई थी 500। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्तमान में लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो वर्तमान में प्रेजेंट टाइम पर लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन हो सकती है दोस्तों, ठीक है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, फाइव फाइव टू, यानी पाँच सौ बावन जो है वर्तमान में लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या हो सकती है। लेकिन प्रेजेंट टाइम पर कितने सदस्य हैं लोकसभा में दोस्तों? 545, ठीक है। <clears throat> ये भी आपको पता होना चाहिए कि प्रेजेंट टाइम पर लोकसभा की सदस्य संख्या है 545। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस संविधान संशोधन के अनुसार लोकसभा एवं विधानसभाओं की सीटों की संख्या को 2026 तक यथावत रखा गया है? ठीक है दोस्तों, इसका मतलब यह है कि लोकसभा हो चाहे विधानसभा हो, इनकी सीटों की जो संख्या है इनको 2026 के पहले हम लोग चेंज नहीं कर सकते हैं। ये 2026 तक जिस कंडीशन जिसमें है, जितनी संख्या है इनके सदस्यों की उतनी ही रहेगी दोस्तों, ठीक है, अधिकतम संख्या जो है। तो इस ये है चौरासीवां संशोधन, चौरासीवें संविधान संशोधन विधेयक के द्वारा ये ऐसा किया गया है, निर्णय लिया गया दोस्तों। और ये संशोधन जो हुआ था वो हुआ था 2001 में दोस्तों, ये भी आपको पता होना चाहिए। चौरासीवां संविधान संशोधन विधेयक 2001 में पारित किया गया, जिसमें लोकसभा और विधानसभाओं की सीटों की संख्या को 2026 तक यथावत रखा गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लोकसभा के लिए <clears throat> सदस्य की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो दोस्तों, लोकसभा में सदस्य के रूप में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु होनी चाहिए 25 वर्ष। ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू, 25 वर्ष। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र कौन सा है? दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र है लद्दाख। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। और दोस्तों, जो चांदनी चौक है दिल्ली का दिल्ली का चांदनी चौक जो लोकसभा क्षेत्र है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जो है वो लोकसभा क्षेत्र है दोस्तों, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो मंत्री परिषद जो है वो सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है दोस्तों, ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है और मंत्री परिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के के प्रति उत्तरदायी होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुला सकता है? दोस्तों, ये जो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, संयुक्त अधिवेशन से संबंधित क्वेश्चन है। संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाने की जो अधिकार है वो किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है दोस्तों, ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस अनुच्छेद में संसद के संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था दी गई है? तो दोस्तों, अनुच्छेद 108, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, आर्टिकल एक वन जीरो एट, अनुच्छेद 108 में संसद के संयुक्त अधिवेशन को बुलाने की व्यवस्था का वर्णन किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है लोकसभा अध्यक्ष। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। धन विधेयक के संबंध में अंतिम निर्णय कौन सा सदन लेता है? तो दोस्तों, धन विधेयक के संबंध में अंतिम निर्णय लिया जाता है लोकसभा के द्वारा, ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन देखते हैं। लोकसभा के अध्यक्ष के निर्वाचन की व्यवस्था किस अनुच्छेद में है? तो दोस्तों, जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है, इसको लोकसभा के जो सदस्य हैं उन्हीं में से जो है लोकसभा के सदस्यों से ही जो प्रेजेंट टाइम पर होते हैं उनके बीच से ही लोकसभा के अध्यक्ष को निर्वाचित किया जाता है दोस्तों, ठीक है, और एक उपाध्यक्ष को भी निर्वाचित किया जाता है। तो लोकसभा के अध्यक्ष की जो निर्वाचन की व्यवस्था है ये किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद तिरानवे में, ठीक है, 93 आर्टिकल जो है, आर्टिकल नंबर 93, उसमें ये वर्णित है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार। तो दोस्तों, आज का वीडियो हम लोग यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक कीजिएगा और उसको शेयर कीजिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो फ्रेंड्स, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। प्लीज़ से फ्रेंड इसको जरूर लाइक कीजिएगा। Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में। Thank you friends.